नीज सुबाइस में एक पंदरा साला छोटा लड़का टोक्यो की फेमस कार सर्विसिंग कंपनी में अपनी ड्रीम्स को परस्यू करने के लिए जॉब के लिए गया था लेकिन उसके ओनर ने उसको शॉब की क्लेनिंग और ओनर के बच्चों की देख बाल का काम सौब दिया पर किसको मालूम था कि ये चोटा लड़का सोचीरो होंडा एक दिन इतने बरे ग्लोबल ओटो मॉंबाइल सोंडा ब्रेंड का फाउंडर बनेगा ये कहानी शुरू होती है 1906 में जब सोचीरो होंडा जपान के एक छोटे और गरीब गाउं में पैदा हुआ था इसका बाप एक लोहार ता और अपार्टा साइकल रिपेरिंग का काम करता था होंडा के बागी बहन हेल्थ इशूस की वज़ा से इस दुनिया में नहीं रहे थे अब होंडा से ही सारी उमीदे वापस था थी उसके पैरेंट्स की लेकिन होंडा को स्टेडिस में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था इसलिए वो ज़्यादा वक्त अपने बाप के साथ साइकल रिपेरिंग में गुजारता था आठ साल की उमर में होंडा अपने मुहले में खेर रहा था 1922 में होंडा को टोक्यो की फीमस ओटो मुबाइल सर्विसिंग कमपनी आठ शुकाई में जॉब मिली लेकिन ये जॉब रिपेरिंग के बज़ाए बेबी सीटिंग और क्लीनिंग की थी पर होंडा वापिस अपने गाउन अकामी और शिर्मिंदगी की वज़ा से नहीं गया और वहीं काम करता रहा कुछ अरसे में आठ शुकाई के मालिक ने होंडा को रिपेरिंग की काम पर लगा दिया और जब होंडा की दिल्चिस्पी और धोरे वक्त बहुत कुछ सीख जाने को देखा तो होंडा को अपना शागिर्द बना ले और जल्द ही वो बहुत अच्छा मेकैनिक बन गया आठ शुकाई के मालिक ने होंडा और बाकी वरकर के साथ मिलकर अपनी दो स्पोर्ट्स कार्स बनाई जो 1924 जैपनीज मोडर कार्ट चैम्बिनशिप में फर्स पुजीशन पर आई फिर 1928 में अपनी नियो ब्रांच खोले जिसको चलाने के लिए होंडा को इसकी जिम्मेदाली दे दी यहां पर होंडा एक प्रिलियन रिट्रियनिक बन गया लेकिन अभी इसकी स्ट्रगल ख़तम नहीं हुई थी ना है उसका ड्रीम पूरा हुआ था होंडा ने अकेले ही इंजिन पिस्टन बनाने की एक कमपनी खोली जिसमें इसने पिस्टन बनाने के लिए दिन रात में और काफी धकी खाने के बाद एक कामियाब पिस्टन बना लिया जिसकी दूम मचना शुरू हो गई लेकिन जब 1940 में जपान वर्ल्ड वर्ड टू में एंटर हुआ तो सब कुछ तबाह हो गया सुष्चीरो होंडा वापिस जीरो पर आ गया उसकी कमपनी तबाह हो गई पर होंडा ने हार नहीं मानी वार के बाद जब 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 जबान आस्पोर्ट क्राइसिस से गुजर रहा था तो मेंगाई बढ़ती जा रही थी तो होंडा ने दिमाग लगाया और साइकल्स पर पहली बार यूस इंजिन्स लगाके नियू बाइस सैकल इंट्रोड्यूस करवाई जो बहुत फेमस हुई पर होंडा के पास यूस इंजिन्स खतम हो गए फिर होंडा ने खुद इंजिन्स बनाए और यू पहली बार साइकल्स पर होंडा नाम का लोगो नज़र आया पर होंडा का बच्पन का खुआप कार्स का अभी भी वही का वही था जिसको वह बूला नहीं था अपनी जिंदगी के 62 इर्स को गुजारने और कामयाबी हासिल करने के बाद होंडा ने अप कार्स की दुनिया दाकिल होने का सोच आई यह काफी मुश्किल था क्यूंकि जपान में अल्रेडी टोयोटो और निसान अपने बिजनेस जमाए बैठी थी लेकिन होंडा ने अपनी पहली पिकप ट्रक्ट T360 लाँज की पर यह फेल हो गई उसके बाद कई सालों दरजनों डिजाइन्स बनाए जो रेजेक्ट होते रहे फाइनली 1972 में होना सिविक लाँज हुई यह वो कार जिसके नियो मोडल्स आज पूरी दुनिया में फेमस है